Hi everyone, this is Akash Chauhan और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Producer-Consumer Problem क्या होती है मल्टी थ्रेडिंग को यूज़ करके Java के अंदर। तो आपने सुना होगा एक प्रोड्यूसर होता है, एक कंज्यूमर होता है और वो दोनों एक शेयर्ड रिसोर्स एक्सेस करते हैं। तो इसी प्रॉब्लम को हम कोड के थ्रू सॉल्व करने वाले हैं Java यूज़ करके। So stay tuned and let's move on to the code. So suppose करते हैं हमारे पास एक क्यू है और इसका साइज सिक्स है और इनिशियली अगर अगर ध्यान से देखो, अगर इसमें एलिमेंट होते one two three four five and six, इसमें एलिमेंट सिक्स होते, तो क्या इसमें फर्दर अगर हमारे पास एक थ्रेड होता टी वन जिसका काम होता एक और एलिमेंट ऐड करो, तो क्या वो कर पाता? नहीं कर पाता। तो इसके मायने क्या है कि उस केस में प्रोड्यूसर को वेट करना पड़ता। समझो इस चीज़ को, देखिए एक केस ऐसा है जहाँ पे आपके प्रोड्यूसर को वेट करना पड़ रहा है। कब? जब आपकी क्यू क्या है, फुल है, है ना। ये वाला कॉन्सेप्ट समझिए। अब दूसरा सिनेरियो समझते हैं कि मैंने यहाँ से सारे एलिमेंट डिलीट कर दिए, सपोज करिए सारे एलिमेंट मैंने हटा दिए, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, क्यू इज़ एम्प्टी है। तो क्या अब दूसरे थ्रेड का काम है कंज्यूम करना, तो क्या वो एलिमेंट रिमूव कर सकता है इसमें? कैसे करेगा जब इसमें एलिमेंट है ही नहीं क्यू में? तो इसका मतलब उस केस में भी हमारा जो कंज्यूमर है वो वेट करेगा। यहाँ पे ध्यान से समझो, किस केस में जब हमारी क्यू क्या होगी, वो एम्प्टी होगी। अगर हमारी क्यू है जो वो है, अगर हमारी जो क्यू है वो एम्प्टी है तो इसके मायने क्या है कि तुम वेट करो, कंज्यूमर हो तो वेट करो, प्रोड्यूसर है तो वेट करो। प्रोड्यूसर किस केस में वेट करेगा? जब हमारी क्यू फुल होगी। और हमारा जो कंज्यूमर है वो कब वेट करेगा? जब हमारा जो क्यू है वो एम्प्टी होगी। तो इसके लिए हमें प्रॉपर कोड लिखना पड़ेगा। एक थ्रेड बोल रहा है ठीक है मैं वेट करता हूँ, तुम चले जाओ, राइट। तो अगर ऐसा कोई सिनेरियो नहीं है, अगर ऐसा कोई सिनेरियो नहीं है जहाँ पे क्यू फुल नहीं है, तो डेफिनेटली हमारा प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कर पाएगा क्योंकि वहाँ पे जगह है ऐड करने के लिए, तो उस केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सेम हमारा जो कंज्यूमर है, अगर हमारी जो क्यू है उसमें एलिमेंट है तो भी उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये केस, दो केस ऐसे हैं जहाँ पे दोनों थ्रेड को वेट कराएंगे। और हमने डिस्कस किया था ये टू वे कम्युनिकेशन है, मतलब एक थ्रेड दूसरे थ्रेड को Notify कर सकता है, वो Notify कैसे करेगा वो देखेंगे, और दूसरा थ्रेड भी फर्स्ट वाले थ्रेड को Notify कर सकता है। सो वो सारी चीज़ें हम डिटेल में समझने वाले हैं। सो अब देखते हैं इस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कैसे किया जा सकता है। एक सूडो कोड बनाने की कोशिश करते हैं। देखो अगर हमारे पास अलग-अलग थ्रेड है, ध्यान से देखो, अगर मैंने क्या किया, अलग-अलग थ्रेड बनाए, एक थ्रेड बनाया जिसका काम बोला कि तुम जाके भैया केवल क्यू में ऐड करो और कोई काम नहीं है। दूसरे थ्रेड का काम बोला कि तुम जाके केवल कंज्यूम करो। कैसे कंज्यूम करता है? अगर इस सपोज करो अगर इस क्यू का कोई ऑब्जेक्ट होता, लेट से इस क्यू का ऑब्जेक्ट बना लेते हैं क्यू, क्यू के नाम से मैंने एक ऑब्जेक्ट बना दिया। अब अगर इसमें ऑलरेडी एक एलिमेंट है, लेट से वन एलिमेंट यहाँ पे एडेड है, तो ये क्या करेगा, ये, ये करे कि ठीक है भाई जो क्यू है उसमें एक रिमूव फंक्शन होता है। हम एक डेलिबरेटली एक खुद से क्यू बनाएंगे, राइट। Java के अंदर क्यू कैसे बनाते हैं लिंक लिस्ट को इंप्लीमेंट करके, I will show you through the code, but अब बट हम एक क्यू बनाएंगे उससे रिमूव कर सकते हैं। किस केस में, जब इसमें एलिमेंट ना हो। लेकिन अगर ऐसा है कि क्यू में कोई एलिमेंट ही नहीं है, तो देखिए हमें एक कंडीशन बनानी पड़ेगी। हम क्या करते हैं, हम अपनी क्यू को चेक कर लेते हैं कि क्यू एम्प्टी है क्या। तो हमारे पास क्यू का ऑब्जेक्ट है क्यू डॉट एम्प्टी, तो ये हमारे पास मेथड होता है, इससे पता चल जाता है। तो उस केस में अगर ऐसा है तो क्या करो, यहाँ पे वेट करो। वेट कब तक करो, जब तक इस क्यू में कुछ नहीं आ जाता। तो ये कंडीशन यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखो। एक कंडीशन तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, और दूसरी ये है, और तीसरी इंपॉर्टेंट क्या है वो भी मैं बाद में डिस्कस करूँगा। प्रोड्यूसर पे चलते हैं। तो देखो सिंपल देखते हैं, अगर हमारे पास सेम कंडीशन हमें अपने प्रोड्यूसर के लिए बनानी होती तो प्रोड्यूसर भी एक जगह वेट करेगा। कब वेट करेगा, अगर मैं प्रोड्यूसर को बोलूँ इफ़ क्यू इज़ फुल, मैं एक सूडो कोड लिख देता हूँ क्यू इज़ फुल के नाम से, अपने पास से लिख देते हैं क्यू इज़ फुल, और तो उस केस में क्या करो, वेट करो। अगर ऐसा नहीं है देन व्हाट टू डू, इसका काम क्या है, क्यू में एलिमेंट ऐड करने का। तो क्यू में एक मेथड होता है ऐड के नाम से, क्योंकि हमने लिस्ट से बनाई है, लेट से मैंने सेवन ऐड कर दिया, दैट्स इट। लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो अभी किसी ने किसी को Notify नहीं किया, तभी तो हम टू वे कम्युनिकेशन बिल्ड कर पाएंगे। अगर ये Notify करेगा तो। अब Notify किस केस में होगा, ध्यान से देखो। अगर ये क्यू में मैं एक जगह खाली कर देता, सपोज करिए, अगर यहाँ पे मैं एलिमेंट बताता हूँ, यहाँ पे वन लिखा है, यहाँ पे टू लिखा है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव है, लेकिन एक प्लेस ऐसा है जहाँ पे कोई एलिमेंट नहीं है, तो प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कर पाएगा ना। लेकिन इसकी नोटिफिकेशन कौन देगा, इसकी नोटिफिकेशन कौन देगा, इसकी कंज्यूमर नोटिफिकेशन देगा। वो बोलेगा कि ठीक है भाई क्यू में अभी स्पेस है, प्रोड्यूसर को बोलेगा कि अगर तुम वेट में वेट कर रहे हो, अब इसमें प्लेस आ गया, तुम एलिमेंट ऐड कर दो। तो होगा क्या उस केस में, जब हमारे पास वेटिंग स्टेज तो तब आई जब हमारा क्यू एम्प्टी था, लेकिन अभी तो हमारे पास क्यू में से हम एलिमेंट रिमूव कर पा रहे हैं, तो होगा क्या, हम बोलेंगे कि ठीक है भाई तुम Notify कॉल कर दो यहाँ से, और Notify के आप किसी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे भी कर सकते हो। तो आप, मैंने क्या करना है, जो क्यू के ऊपर वेट कर रहे हैं उनको Notify कर दो, मतलब क्यू में जो वेट कर रहे हैं थ्रेड उनको Notify कर दो। तो जो टी वन थ्रेड यहाँ वेट कर रहा होगा वो किस ऑपरेशन को परफॉर्म कर पाएगा, इसको, तो ये यहाँ पे सेवन राइट कर पाएगा। अब दूसरा केस समझते हैं कि इसने तो, अब ये तो वन वे कम्युनिकेशन दिख रहा है, अभी भी ये ऐसा कुछ कम्युनिकेशन दिख रहा है, अभी तो इसने इसको Notify नहीं किया। अब देखो इस, ये भी एक जगह Notify करेगा। ध्यान से देखो, अगर क्यू एम्प्टी है तो हमारा टी टू थ्रेड वेट कर रहा होगा यहाँ पे, अगर ये एक एलिमेंट को ध्यान से देखो, अगर ये इस, क्योंकि क्यू एम टी के केस में यहाँ पे किसी में कुछ नहीं है, तो definitely to T two thread को क्या करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा। तो अब इसने क्या किया, प्रोड्यूसर ने एक एलिमेंट ऐड कर दिया, let's say eight है यहाँ पे ऐड कर दिया। तो हुआ क्या, अब क्यू में एलिमेंट आ गया, लेकिन इसको तो नहीं पता ना, ये तो वेट कर रहा है। तो ये क्या बोलेगा कि भाई मैंने क्यू में एट, एट ऐड कर दिया है, मैं तुम्हें Notify कर दे रहा हूँ। ये भी आप क्यू डॉट Notify कॉल करेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि हम किसी ऑब्जेक्ट पे भी Notify कॉल करा सकते हैं कि इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे कितने थ्रेड वेट कर रहे हैं उनको Notify करो। तो Notify एंड NotifyAll दो मेथड होते हैं, मैं, मुझे एक ही थ्रेड को इन्वोक कराना है। तो ये क्या करेगा, ये जाके अब यहाँ पे जो ये टी टू थ्रेड वेट कर रहा है इसको बोलेगा कि ठीक है तुम कंटिन्यू कर जाओ। तो ये क्या करेगा, उस एलिमेंट को कंज्यूम कर लेगा, क्यू फिर से एम्प्टी हो जाएगी। तो ये बैक एंड फोर्थ चलता रहेगा, क्यू में एलिमेंट ऐड होते रहेंगे। बस हमें मेक श्योर क्या करना है, हमें अलग-अलग थ्रेड चलाने, एक का काम हमारा केवल प्रोड्यूस करना है और दूसरे का काम है हमारा कंज्यूम करना, और दोनों थ्रेड के बीच में एक शेयर्ड क्यू हम शेयर करेंगे क्योंकि उसी में एलिमेंट ऐड एंड, uh, कंज्यूम हो रहा है। तो वो सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। अगर हम अलग-अलग क्यू ले लेंगे दोनों के लिए तो फिर काम नहीं बनेगा, हमें एक शेयर्ड रिसोर्स बनाना पड़ेगा, तभी जाके जो थ्रेड का एक दूसरे से कम्युनिकेशन है उसकी कोई इंपॉर्टेंस है। So this is two way communication जो हमने पहले पढ़ा था वो था हमारा one way communication. So if you have any doubt you can comment down below to this video and I will try to get back to you as soon as possible. So as you can see, हम सबसे पहले जो अपनी नॉर्मल क्लास है वो बनाते हैं, सैम्पल क्लास। उसके अंदर मैं एक क्यू बनाऊंगा। ये क्यू मैंने Java की क्यू यूज़ की है, बट अगर आप ध्यान से देखो, मैं इस क्यू के ऊपर आपको लेके जाऊं तो ये जो क्यू है ये एक्चुअल में क्या है, इंटरफेस। तो इसका ऑब्जेक्ट तो बना नहीं सकते हम, ये कलेक्शन फ्रेमवर्क से आया है एक्चुअली Java के। तो इस क्यू की इंप्लीमेंटेशन कोई भी एक क्लास पिक कर लेते हैं और उसके थ्रू इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कराते हैं। तो इसकी इंप्लीमेंटेशन क्लास मैंने चूज़ की, अ, लिंक लिस्ट। अब मैं क्या करूँगा, इस क्यू का साइज़ भी फिक्स कर लेते हैं, टेन साइज़ की क्यू मान लेते हैं इसको, और दो थ्रेड बनाते हैं। एक थ्रेड का नाम रखते हैं प्रोड्यूसर, एक थ्रेड का कंज्यूमर। ये कहाँ से आए हैं, क्योंकि मैंने दो अलग-अलग क्लासेस बनाई हैं थ्रेड को एक्सटेंड करके, एक प्रोड्यूसर के नाम से, एक कंज्यूमर के नाम से। अब हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है उसके हिसाब से तो अगर आपने थ्रेड बनाया तो न्यू थ्रेड आना चाहिए। मैंने यहाँ पे प्रोड्यूसर क्यों लिखा है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। ये पैरामीटर बन जाएंगे, फिर ये फर्स्ट पैरामीटर बन जाएगा आपका जो थ्रेड क्लास है उसका, या आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो अगर आप ओमिट करना चाहते हो थ्रेड को तो आप डायरेक्टली इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर सकते हो जो आपकी थ्रेड क्लास है। लेकिन डेफिनेटली इसका मतलब ये नहीं है कि producer is a thread. Thread हमारा थ्रेड ये है, ये प्रोड्यूसर के नाम से जो बना, इसलिए हमने प्रोड्यूसर डॉट स्टार्ट किया है। ठीक है, तो ऐसे करते हैं। इवेंचुअली हमने इस प्रोड्यूसर क्लास और कंज्यूमर क्लास दोनों के अंदर क्या किया होगा, रन मेथड की डेफिनेशन देखिए, यहाँ पे मैंने रन मेथड की डेफिनेशन दी हुई है। ये इसका कंस्ट्रक्टर है। अभी कंस्ट्रक्टर क्या कर रहा है, ये क्योंकि हमें क्यू दोनों में शेयर करनी है तो ये सेम ही क्यू हम दोनों में प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर में शेयर करेंगे इसके कंस्ट्रक्टर के थ्रू। मैक्सिमम साइज़ भी दोनों को बताएँगे कि भाई टेन से ज़्यादा नहीं है, और दोनों का नाम मैंने चूज़ कर लिया कि एक का नाम है प्रोड्यूसर, एक का कंज्यूमर है। तो मैं ये कंस्ट्रक्टर में भेज रहा हूँ इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के। हमें मैनुअली जो थ्रेड का नाम है वो आ, सेट करना पड़ेगा। तो अगर मैं इस इसका आपको प्रोड्यूसर का अगर कंस्ट्रक्टर का कोड दिखाऊं तो यहाँ पे क्यू रिसीव की इसने, यहाँ पे साइज़ रिसीव किया, और यहाँ पे जो स्ट्रिंग हमने भेजी थी प्रोड्यूसर वो रिसीव किया, और यहाँ से सुपर कीवर्ड कॉल किया उसने उस स्ट्रिंग को यूज़ करके। ये कोड अगर मैं आपको दिखाऊं सुपर का तो ये थ्रेड के पास जाएगा और थ्रेड में स्ट्रिंग पास करेगा और उससे बोलेगा कि ठीक है इसका नाम सेट कर दो। क्यों? क्योंकि ये नॉर्मल क्लास नहीं है, ये थ्रेड क्लास है। और सुपर क्या करता है, अपनी जो पेरेंट क्लास है उसके पास ये मैसेज लेके जाता है, तो उसका कंस्ट्रक्टर रन होगा यहाँ से किस नाम से, जो हमने नाम ऊपर से भेजा है। तो इस थ्रेड का ऑटोमेटिकली नेम सेट हो जाएगा क्या, जो हमने ऊपर से प्रोड्यूसर भेजा है। सेम ये कंस्ट्रक्टर मैंने यहाँ पे भी यूज़ किया हुआ है कंज्यूमर में, यहाँ पे भी यही काम है। यहाँ पे क्यू सेट की जो ऊपर से आई है क्योंकि मुझे शेयर्ड क्यू है मेरे पास, उसका मैक्सिमम साइज़ है और फिर उसका नेम, और ये नेम मैंने इस थ्रेड के नेम पे सेट कर दिया है जो मैंने थ्रेड बनाया है। अब ओवरराइडिंग देखिए, दोनों थ्रेड मैंने स्टार्ट किए, मैंने आपसे बताया था एक थ्रेड का काम क्यू में केवल एलिमेंट ऐड करना है और दूसरे थ्रेड का काम क्या है, क्यू के अंदर एलिमेंट को कंज्यूम करना है। और ये प्रोसेस रुकेगा नहीं अगर हम इस कोड को, अभी मैं रन की डेफिनेशन दिखाऊंगा आपको क्या लिखा है मैंने, अगर मैं इस कोड को चलाऊंगा तो ये चलता रहेगा, मुझे मैनुअली स्टॉप करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो, मैं अगर प्रोड्यूसर की बात करूँ तो प्रोड्यूसर में मैंने आपसे बताया था कि प्रोड्यूसर भी एक जगह वेट करेगा जब क्यू फुल होगी, अदरवाइज वो क्या करेगा, क्यू में सिंपली क्यू डॉट ऐड करके जो ऊपर से क्यू आ रही है क्यू डॉट ऐड करके उसमें एलिमेंट ऐड करता जाएगा। तो आप रैंडम एलिमेंट भी ऐड कर सकते हो, मैंने नॉर्मल काउंट वेरिएबल ऐड करके ऐड किया है। फिर उस वो Notify करेगा जब एलिमेंट ऐड करेगा। अगर ये नोटिफिकेशन किसके पास जाएगा, जो हमारी कंज्यूमर क्लास है उसके अंदर जो वेट कर रहा होगा कंज्यूमर उसके पास जाएगा। तो ये कोड बेसिकली हमें हमारा किस लिए है कि एक जगह वेट हो और फिर Notify हो। तो इसके कोड को अगर आप ध्यान से देखो तो ये मैंने ओवरराइड ये हटा भी सकते हो आप, कोई इशू नहीं है, इसको आप हटा दीजिए। लेकिन हमें मेनली रन की डेफिनेशन देनी है। रन की डेफिनेशन मैंने वाइल ट्रू के लिए दी है। इसके मायने क्या है, देखिए इसके मायने क्या है वाइल ट्रू के, कि इस कोड को हमेशा चलाते रहो, मतलब इसकी कोई ब्रेक कंडीशन नहीं है। अगर ब्रेक कंडीशन अंदर होगी तो अलग बात है, बट मैंने बनाई नहीं है, बट इस कोड को हमेशा चलाते रहो। अब दो तरीके होते हैं सिंक्रोनाइज मेथड बनाने के या क्यू बनाने के। मैं ये चाहता हूँ कि मेरा जो पूरा का पूरा मेथड है वो सिंक्रोनाइज ना होके मैं चाहता हूँ कि एक सिंक्रोनाइज ब्लॉक बन जाए।
मतलब अगर आपने पूरा मेथड सिंक्रोनाइज्ड बनाया है तो उस पूरे मेथड के अंदर ही एक थ्रेड जाएगा। अगर आपने ब्लॉक बनाया, जैसे मैंने बनाया यहाँ पे देखो, मैंने ये सिंक्रोनाइज्ड ब्लॉक बनाने का तरीका है, वो भी मैंने क्यू के ऊपर बनाया है। तो ऑल्दो इसमें और कोड, और कोई कोड नहीं है, बस इतना ही कोड लिखा है यहाँ पे। तो लेकिन अगर इसमें और कोई कोड होता तो थ्रेड इससे ऊपर वाले कोड में आ सकता था। अगर सपोज करिए यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा कोड लिखा होता इससे पहले, इस सिंक्रोनाइज ब्लॉक से पहले, तो थ्रेड उसमें आ सकता था, लेकिन इस ब्लॉक में नहीं जाएगा। तो आपको अगर लग रहा है कि आपका मेथड बहुत बड़ा है तो आप सिंक्रोनाइज ब्लॉक भी बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। देखिए फिर मैंने कंडीशन चेक की कि क्या क्यू फुल है। देखो यहाँ पे क्या क्यू फुल है, ठीक है, मैक्सिमम साइज मैंने ऊपर से भेजा हुआ है कंस्ट्रक्टर के थ्रू, क्योंकि टेन था वो, तो क्यू फुल है तो क्या करो, वेट करो। ये मैंने मैसेज प्रिंट कराया हुआ है, तो क्यू इज़ फुल। अब होगा क्या, ये वेट करेगा इस वाले ट्राई एंड कैच में, हमें पता है जब वेट यूज़ करते हैं तो ट्राई कैच लगाना पड़ता है। मैंने ऊपर एक काउंट वेरिएबल ले रखा है जिसकी वैल्यू मैंने ज़ीरो से इनिशियलाइज की है, वो वन हो जाएगी। अब ये प्रोड्यूस वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास वन, और क्यू डॉट ऐड से क्या होगा, उस क्यू के अंदर वैल्यू ऐड हो जाएगी। अब वो क्यू एम्प्टी नहीं रहेगी, उसमें वन ऐड हो गया। अब वन ऐड हो गया तो अगर इन केस कोई दूसरा थ्रेड, कंज्यूमर थ्रेड वेट कर रहा था तो वो कंज्यूम कर सकता है क्योंकि क्यू अब एम्प्टी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे क्यू डॉट एम्प्टी हमने कॉल किया। अब सेम कॉन्सेप्ट अगर मुझे कंज्यूमर का समझना है तो कंज्यूमर में भी मैंने रन मेथड लिखा है, ये यहाँ से भी ओवरराइड आप हटा सकते हो, कोई इशू नहीं है। देखो रन में भी मैं, इसके रन में भी मैंने क्या किया है, वाइल ऑलवेज ट्रू, मतलब ब्रेक नहीं करना है, इसको चलाते रहो, कंज्यूम करते रहो जब तक कर सकते हो। फिर से मैंने क्यू के ऊपर सिंक्रोनाइजेशन ब्लॉक लगाया, मतलब इस पीस ऑफ कोड में एक ही थ्रेड एक टाइम पे जाएगा, उस पर लॉकिंग मैकेनिज्म अप्लाई हो जाएगा। अब उसमें भी हमने एक डिस्कस किया था, अगर क्यू एम्प्टी होगी, क्यू डॉट एम्प्टी, ये सारे क्यू के फंक्शन हैं, ये मैंने नहीं बनाए हैं, Q dot empty, queue is full ऊपर जो फंक्शन था, तो हम ये प्री डिफाइंड फंक्शन यूज़ करके चेक कर सकते हैं। तो क्यू डॉट एम्प्टी हमने चेक किया कि वो एम्प्टी है नहीं, तो एम्प्टी अगर होगा तो कंज्यूमर को क्या करना पड़ेगा, वेट। अदरवाइज क्या करो, रिमूव करो एलिमेंट, क्यू डॉट रिमूव। हमने वो ये रिमूव फंक्शन क्या करता है, वो एलिमेंट रिटर्न भी करता है और क्यू से हमारा एलिमेंट रिटर्न भी कर देता है। तो हमारी क्यू अगर उसमें, अगर सपोज करिए जो केस हमने डिस्कस किया था उसमें सारे एलिमेंट फुल हैं और एक कंज्यूम कर लिया तो वहाँ स्पेस बच गया, एक, एक प्लेस वैकेट हो गया। अब ये Notify कर देगा कि ठीक है भाई अब तुम चले जाओ। ये किसको Notify करेगा, हमारे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर वाले थ्रेड टी वन को कि ठीक है एक जगह स्पेस है, अब तुम उसको फिल कर सकते हो, तो ऐसे हो जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, इस कोड को चलाता हूँ और फिर इसका फ्लो थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं। फिलहाल ये कोड रुकेगा नहीं, मैं मैनुअली रोकूंगा, राइट, और हमें टू वे कम्युनिकेशन होता दिखना चाहिए। तो मैं इस कोड को सेव करता हूँ और इस कोड को चलाता हूँ।
तो देखो ये कोड रुक नहीं रहा, मैं मैनुअली इसको फोर्स करके यहाँ से रोक सकता हूँ। मैंने देखिए रोक दिया। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं ये हो क्या रहा है, ये बार बार प्रोड्यूस हो रहा है, बार बार कंज्यूम हो रहा है। देखते हैं, देखिए क्यू इज़ फुल करके कोई मैसेज आ रहा है। तो इस टाइम पे क्या होगा, आपके जो प्रोड्यूसर थ्रेड है वो क्या कर रहा होगा, वे-, वेट कर रहा होगा। ये काउंट बढ़ता जा रहा है, देखिए आगे बढ़ता जा रहा है प्रोड्यूसर कंज्यूमर के बाद, क्योंकि मैंने इसको आगे जाके काउंट को इंक्रीमेंट ही लगाया है। तो देखो अगर काउंट को देखें तो इनिशियली ज़ीरो था और नीचे यहाँ पे काउंट को मैंने प्लस प्लस किया हुआ है, तो ये हमेशा बढ़ता रहेगा। तो ये उस इस वजह से नंबर इतना बड़ा है, इससे पहले जो आइटरेशन होंगी उसमें वन से ही स्टार्ट हुआ होगा। तो जब क्यू फुल है तो कंज्यूमर ने क्या किया, सारे एलिमेंट जितने भी थे टेन, आई थिंक ये टेन है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है वो टेन ही हो, वो फाइव कंज्यूम करके फिर प्रोड्यूसर फाइव और डाल सकता है। तो यहाँ पे इसने टेन कंज्यूम कर लिए। अब हमारी क्यू क्या हो गई, एम्प्टी हो गई। देखिए क्यू फिर से ट्राई कर रहा था वो, लेकिन क्यू एम्प्टी है। अब प्रोड्यूसर जितने वेट कर रहे थे थ्रेड, वो क्या करेगा, अब उस प्रोड्यूस, प्रोड्यूस कर देगा, क्योंकि मैंने एक कंडीशन देखो यहाँ पे रन वाली कंडीशन लगा रखी है हमेशा के लिए कि भाई जब तक ट्रू है तब तक क्या करते रहो, क्यू में वेट करते रहो या फिर ऐड करते रहो। लेकिन ये ऐड करने के बाद भी बाहर नहीं जाएगा, ये ट्रू है, ये चलता रहेगा। ये कब रुकेगा, जब हमारी क्यू फुल हो जाएगी ऑटोमेटिकली वेट में चला जाएगा। तो जब हमारी प्रोड्यूस किया इसने तो फिर से फुल हो गया और फिर से कंज्यूमर को चलना पड़ेगा। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है हमेशा कि टेन टाइम्स ही कंज्यूमर चले। एक ऐसा केस भी हो सकता है कि हमारी जो क्यू है फाइव साइज़ की, one two three four and five, consumer ने क्या किया, इसको निकाल लिया बाहर, इसको निकाल लिया, तो दो स्पेस खाली रह गए। तो हो सकता है इसमें प्रोड्यूसर फिर से चल जाए, फिर से यहाँ पे सिक्स यानी यहाँ पे सेवन प्रोड्यूस कर दे, कोई ज़रूरी नहीं है। इस वाले केस में अच्छा है कि हमारी क्यू जितने साइज़ की है कंज्यूमर पहले उस उतने टाइम चल रहा है, फिर प्रोड्यूसर को चलने दे रहा है। तो इसकी वजह से यहाँ पे जो आइटरेशन आ रही है, यहाँ पे टेन टेन आ रही है, बट कोई ज़रूरी नहीं है, ये चेंज भी हो सकती हैं, right. So this is all about producer and consumer. और ये याद रखते हैं कि ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये अभी भी हम इंटर थ्रेड कम्युनिकेशन पे ही काम कर रहे हैं, बट ये टू वे कम्युनिकेशन है। अगर आपका कोई भी डाउट है regarding inter thread communication, producer consumer, deposit and withdraw, या सिंक्रोनाइजेशन क्या होता है, सिंक्रोनाइजेशन ब्लॉक क्या होते हैं, मेथड क्या होता है, सिंक्रोनाइजेशन कैसे अप्लाई करते हैं, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं and I try to get back to you as soon as possible. So this is all for this video and thank you so much and have a good day.